नमस्कार दोस्तों, जब से सीए का सिलेबस चेंज हुआ है उसके बाद से हमने स्पेशली हमारे ग्यारहवीं बारहवीं के भाई बहनों के लिए CA Foundation में कैसे एडमिशन ले, मतलब सीए में कैसे एंटर करे, इस पे हमने वीडियो बनाई नहीं। इसके चलते उनको बहुत से कंफ्यूजन हो रहा था। वो हमें आके कमेंट में पूछते रहते हैं, भैया सीए में एडमिशन कब ले सकते हैं, कहाँ से एडमिशन ले, बुक्स का बता दो कहाँ से मिलेगा, मैं अभी खरीद के पढ़ना शुरू कर दूं या नहीं। तो ये सब सवाल कमेंट्स में बहुत आ रहे थे। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में हम CA Foundation के ऊपर डिटेल में बात करने वाले हैं, ताकि सारा कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए। और एंड में मैं आपको अपना ओपिनियन भी शेयर करूंगा क्यों फाउंडेशन लेवल में ज्यादातर स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं।
दोस्तों मेरा नाम है शुमेर और आप देख रहे हैं Business Sections.
दोस्तों चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स में तीन स्टेज होता है, फाउंडेशन, इंटर और फाइनल। अब चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स में एंट्री लेने के लिए दो रूट होता है, फर्स्ट आपका फाउंडेशन और दूसरा डायरेक्ट एंट्री रूट। मतलब अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप डायरेक्टली सीए इंटर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और CA Foundation उनको ही देना होता है जिन्होंने ग्रेजुएशन नहीं किया है और ट्वेल्थ के बाद सीए करना चाहते हैं। सीए कोर्स में स्ट्रीम की कोई जरूरत नहीं है, आपने किसी भी स्ट्रीम से अपना ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन किया है तो आप सीए में एनरोल कर सकते हैं। अगर फिर भी आप जानना चाहते हो कि कौन सा कोर्स या स्ट्रीम अच्छा रहेगा सीए करने के लिए, तो आपको मैं बता दूं CA Foundation में जो सब्जेक्ट्स है वो देख लेना और उसी हिसाब से आप अपना स्ट्रीम चूज कर लेना। फाउंडेशन लेवल पर हम अगर सब्जेक्ट्स देखें तो अकाउंटिंग, लॉ, मैथ्स और इकोनॉमिक्स पढ़ाया जाता है और ये चारों सब्जेक्ट्स आपको कॉमर्स स्ट्रीम में देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से आपको कॉमर्स ही लेना चाहिए अगर आपका एम है सीए बनना तो। अगर आपने दूसरा स्ट्रीम चूज कर लिया है तो भी टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, CA Foundation में आप फिर भी अलाउ हैं और CA Foundation में आपका बेसिक लेवल से सारा कुछ सिखाया जाता है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं आपको। चलिए अब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और फीस की बात कर लेते हैं। CA Foundation में रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको ICAI का ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करना होगा। ये वाला वेबसाइट आप नोट कर लो, इससे ही आपका सारा काम होने वाला है। अब ऑफलाइन का कोई झंझट नहीं है और सीए की डिग्री सिर्फ एकलौता इंस्टीट्यूट ही प्रोवाइड कराता है, वो है ICAI। कोई भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी ये कोर्स नहीं करवाती है। एडमिशन आपको ऑनलाइन करवाना होता है, ऑफलाइन का कोई सुविधा नहीं है। पहले फाउंडेशन एग्जाम साल में दो बार होता था, पर ICAI ने इसको चेंज कर दिया है। अब फाउंडेशन का एग्जाम साल में तीन बार होता है, मई और जून, सितंबर और जनवरी। सिर्फ फाउंडेशन का ही नहीं, इंटर लेवल में भी तीन बार एग्जाम होता है। फाउंडेशन में जब आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो तो आपका रजिस्ट्रेशन डेट और आपका एग्जाम डेट के बीच चार महीने का गैप होना होता है, तब आप एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप मई या जून में एग्जाम देना चाहते हो तो फर्स्ट जैन तक आपका रजिस्ट्रेशन हो जाना चाहिए, तो ही आप मई या जून में एग्जाम दे पाओगे। अगर सितंबर में एग्जाम देना है तो फर्स्ट मई तक आप रजिस्ट्रेशन कर लेना। जनवरी में अगर आपको एग्जाम देना है तो फर्स्ट सितंबर तक लास्ट डेट होता है। और एक बार आपने रजिस्ट्रेशन करवा ली तो उसकी वैलिडिटी तीन साल तक रहती है। फाउंडेशन लेवल पे रजिस्ट्रेशन फीस नौ हजार चार सौ रुपए होते हैं। डिटेल स्क्रीन में से आप देख सकते हो। और एग्जाम फीस आपका पंद्रह सौ रुपये होता है। जब आप एडमिशन कर लेते हो तो इंस्टीट्यूट आपको आपका बुक घर पे भेज देता है कुरियर के माध्यम से। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। दोस्तों CA Foundation लेवल पे ज्यादा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं देखा जाता है। आपको सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट होना होता है, बट रजिस्ट्रेशन तो आप क्लास टेंथ पास करके भी कर सकते हैं। लेकिन फाउंडेशन का एग्जाम आप तभी दे पाओगे जब आप ट्वेल्थ का एग्जाम दे चुके होगे या पास आउट हो गए होगे। फाउंडेशन का सब्जेक्ट्स आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, बताने लगे तो आप बोर हो जाओगे। अब CA Foundation लेवल को और गहराई में जानते हैं। देखिए, CA Foundation में पास होने के लिए आपको चार सब्जेक्ट में पास होना होगा, पर कट ऑफ मार्क्स एक सब्जेक्ट का होता है फोर्टी परसेंट और एग्रीगेट होना चाहिए सारे सब्जेक्ट्स मिला के फिफ्टी परसेंट। मतलब कि अगर आप किसी सब्जेक्ट में कमजोर हैं तो आप उसमें सिर्फ फोर्टी मार्क्स ले आओ और जो बाकी अच्छे सब्जेक्ट्स है उसमें आपको साठ सत्तर ले आना होगा। बस टोटल में आपका दो सौ मार्क्स होना चाहिए तो ये आप पास हो जाओगे। और हाँ, अगर आपको किसी सब्जेक्ट में चालीस से कम मार्क्स मिला है तो आप फेल हो जाओगे। और यहाँ paper one and paper two में सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है and paper three and paper four में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में नेगेटिव मार्किंग होता है, एक गलत आंसर पे पॉइंट टू फाइव मार्क्स डिडक्ट किया जाता है। हर पेपर से सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें पेपर वन एंड पेपर टू के लिए आपको तीन आवर का टाइम दिया जाता है और पेपर थ्री एंड पेपर फोर के लिए टू आवर मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं CA Foundation लेवल पे ज्यादातर स्टूडेंट फेल क्यों हो जाते हैं। दोस्तों, हर साल एक से डेढ़ लाख स्टूडेंट CA Foundation देते हैं, लेकिन 25 से 30 परसेंट स्टूडेंट ही पास कर पाते हैं, बाकी 70 परसेंट स्टूडेंट फेल हो जाते हैं। अब चलो मान लेते हैं 70 परसेंट में से 20 परसेंट ऐसे बच्चे होंगे जो बस ऐसे ही एग्जाम देने चले जाते हैं, बस उनको पास फेल से मतलब नहीं है। लेकिन कुछ बच्चे सीरियस होते हैं लेकिन निकाल नहीं पाते। दोस्तों देखिए, CA Foundation लेवल पे जो स्टूडेंट फेल हो जाते हैं उसके पीछे एक ही रीजन होता है, क्योंकि उनको प्रिपरेशन के लिए टाइम नहीं मिलता। अभी जो 20 जून से एग्जाम है उसके लिए स्टूडेंट ने दिसंबर या जनवरी में एडमिशन लिया होगा और एग्जाम के एक महीने पहले तक कोचिंग सेंटर में अपने आप को घिसेंगे और इससे होता यह है कि सेल्फ स्टडी के लिए उनके पास टाइम ही नहीं बचता और सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो जितना मर्जी कोचिंग ले लो तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला। इसीलिए मेरा सजेशन यही रहता है कि इंस्टीट्यूट जब आपको खुद से अलाउ करती है टेंथ के बाद एडमिशन लेने के लिए, तो आपको टेंथ के बाद एडमिशन ले लेना चाहिए और तब आपको बुक्स भी मिल जाएंगे और दो साल ग्यारहवीं बारहवीं के सिलेबस के साथ साथ पढ़ते रहो और दो साल में CA Foundation का बुक्स आप रट चुके होंगे। उसके बाद आप जब ट्वेल्थ का एग्जाम दोगे उसी साल फाउंडेशन का एग्जाम भी आप दे देना। हंड्रेड परसेंट गारंटी है आप फर्स्ट अटेम्प्ट पे ही निकाल लोगे और इससे पढ़ाई में आपका फायदा भी होता है क्योंकि आपका इलेवन ट्वेल्थ का पढ़ाई भी हो जाता है क्योंकि सिलेबस तो सेम ही होता है और एक माइंडसेट भी बना रहता है कि आपको फाउंडेशन का एग्जाम देना है दो साल बाद, तो उससे आपका पढ़ाई में मन भी लगा रहता है। दोस्तों I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप अपने भाई बहनों को शेयर करें इस वीडियो को जो CA Foundation के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं। क्या पता आपके एक शेयर से किसी का भला हो जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें रिवॉर्ड दे सकते हैं। धन्यवाद।